दोस्तों, इस वीडियो में जानेंगे हम ईज माई ट्रिप के बारे में। easymytrip planners आपको पता है अभी अभी नई लिस्टेड कंपनी है, बहुत ही छोटी सी कंपनी है, लेकिन यही कहना चाहूँगा कि सेक्टर लीडर कंपनी है। उसी से रिलेटेड हमें अभी अभी एक न्यूज़ आते हुए देखने मिली है, कुछ थोड़ी देर पहले ही आई है। उस न्यूज़ को कवर करते हैं कि देखिए, आपको पता है इंटर ग्लोब टेक्नोलॉजी कोटेंट इन्होंने और ईज माई ट्रिप इन दोनों ने एक डील साइन की है which is around ten million dollars which is around one C R dollars तो आप कैलकुलेट कर लेना around seventy five C R rupees में हो जाता है वो। तो उन्होंने अपने एक्सपांशन के लिए जिसको, जिससे दोनों को फ़ायदा होगा ईज माई ट्रिप और हमारे इंटर ग्लोब टेक्नोलॉजी कोटेंट दोनों को फ़ायदा होगा। 75 सी आर रुपीज़ की डील साइन हुई है दोनों के बिजनेस को एक्सपांड करने के लिए। अब दोस्तों मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि ईज माई ट्रिप का जो फीचर्स है वो फीचर्स बाकाबिल तारीफ़ है। उसका फीचर्स के अंदर ये सारी चीज़ें आती है कि कंपनी हमें wide range of travel products और सर्विसेज देती है। सेकेंडली, अगर आपको किधर भी बैठकर इनकी एयरलाइन टिकट्स बुक करनी है तो आप वो कर सकते हो। आपको किधर भी इनके होटल और हॉलीडे पैकेजेस बुक करने हैं तो वो आप कर सकते हो। इनको, इनसे आप रेल टिकट बुक्स कर सकते हो, bus tickets as well as taxi tickets भी बुक्स कर सकते हो। और ये ऐसी कंपनी है जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन तो सिर्फ सिक्स थाउजेंड करोड़ है और इसने अभी अभी लिस्टिंग गेन्स में ही फिफ्टीन परसेंट का प्रीमियम दे दिया है। जैसे ही वो लिस्ट हुआ, ease my trip list as thirteen percent premium but gives up some of the listing gains. तो उसने थर्टीन परसेंट तो प्रीमियम दिया ही जो पेपर पे है, बट उसने कई सारे अच्छे लिस्टिंग गेन्स भी दिया। सबसे पहला गेन यह है कि उसका जो प्रोज है वो प्रोज से भरा पड़ा है, उसका जो प्रॉफिट ग्रोथ है बहुत ही अच्छा है। आपको पता है कि ये अभी अभी ये जो पूरा सेक्टर है ना, पूरा सेक्टर खाली एक प्रेशर में पड़ा है। बस हमें दो से तीन स्टॉक ही ऐसे भागते हुए देखने मिल रहे हैं, which is one of them is ease my trip. तो दोस्तों ईज ट्रिप जो है ना, उसके साथ साथ आपको पता है आईआरसीटीसी भी हमें अच्छा खासा लिस्टिंग गेन्स भी दे चुका है और ऊपर भी जा रहा है even in this lockdown situation. तो ऐसे सेक्टर के स्टॉक्स जो सेक्टर लीडर होते हैं और जो मोनोपोली स्टॉक्स होते हैं, फॉर एग्जांपल आईआरसीटीसी, तो वो कितना ऊपर जा रहा है। उसी तरह ईज माई ट्रिप जो है वो अभी सेक्टर लीडर है, ये हमारे लिए एक बेनिफिट की बात है। और वहीं पर उसने अच्छे खासे प्रॉफिट्स बना के दिए हैं एंड एक्सपेक्टेड है कि आगे और भी प्रॉफिट्स बनेंगे। ये जो हमें न्यूज़ आते हुए देखने मिली है, इसका इम्पैक्ट हमें शॉर्ट टर्म में देखने नहीं मिलेगा, क्योंकि देखिए ये वैसे भी चार परसेंट सर्ज हो चुका है। अब देखिए एप्पल इंडिया को जब भी हमारे ए एस एम लिस्ट में डाला गया तो उसके अंदर प्रेशर आया था, लेकिन उसी के अंदर कई सारे बड़े और इंटेलिजेंट इन्वेस्टर्स ने अपनी पोजीशन बना ली और आज देखिए वो कहाँ कहाँ पर उनका लिस्टिंग है। अभी भी ए एस एम में है, बट स्टिल वो कितना अच्छा उन्होंने अपना स्विंग ट्रेड में प्रॉफिट बना लिया। दोस्तों मैं ये नहीं कह रहा कि कंपनी एकदम ही ख़राब है, दोस्तों सेक्टर लीडर स्टॉक है। अगर आप इस सेक्टर के अंदर कोई स्टॉक ढूंढ रहे थे so EaseMyTrip is a good option for you, because आने वाले टाइम में जब अभी लोग बाहर निकलेंगे सो ये जो स्टॉक है इसी को सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा as per my opinion, because tickets book करनी है आपको, ग्लोबल एविएशंस करना है, ऑल ओवर द वर्ल्ड के अंदर इसका जो अ, सीमित है कंपनी एंड इसकी सर्विसेज सीमित है और इसके जो कस्टमर रिव्यूज़ है वो ए क्लास है। अब देखिए इनके जो इंटरग्लोब के सीईओ है संदीप द्विवेदी, तो उन्होंने भी कहा है कि इनकी जो डायरेक्ट पार्टनरशिप है ना वो दोनों ही के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। दोनों को यहाँ पर न्यू चैनल्स के ज़रिए एक अच्छी ग्रोथ एक्सपेंशन का फ़ायदा मिलने वाला है। और इन्होंने आगे और बढ़ते हुए कहा है, जैसे कि हमारे पीएम मोदी ने कहा कि जो अब्रॉड में ट्रैवल है वो मच ईजियर होने वाला है और जैसे ही वैक्सीन के सर्टिफिकेट सबको मिल जाएंगे, डबल डोज हो जाएगा, so it will be very easier for us to travel abroad and हम फ्रीली घूम सकते हैं। उसी तरह हमारे जो संदीप जी है, संदीप द्विवेदी जी, ease my trip के बारे में उन्होंने कहा है कि ये ना एक फोर फ्रंट है ट्रैवल बुकिंग का। आप ट्रैवल बुकिंग के सेगमेंट में जाओगे तो सबसे ऊपर इसी का नाम छलक के आएगा, ease my trip, जो travel booking, ticket booking, bus booking, rail booking और होटल्स, हॉलीडेज सारी चीज़ों में काम करता है। और देखिए जैसे कि आईआरसीटीसी है वो मतलब बेसिकली जो टूरिज्म प्रोवाइड करता है वो रेलवे से होता है या फिर वो बेसिकली अभी क्रूज चालू हुआ है, लेकिन आई आईआरसीटीसी को नहीं निगलेक्ट करते हुए हम देखेंगे ease my trip को, तो ease my trip overall आपके सारे चीज़ों का एकमात्र सोल्यूशन बन के आता है सामने। अगर आपको किधर भी कुछ भी बुकिंग करनी है, इमरजेंसी बुकिंग करनी है, हॉलीडेज प्लान करने हैं और उसके नाम ही में ease my trip है जो एक इसका आइकनिक ब्रांड नेम बन चुका है। EaseMyTrip is a listed online travel platform that offers end to end travel solutions. तो इन्होंने बताया है कि वो एक तो पहली बात सबसे अच्छी एक कंपनी है जो स्टॉक मार्केट में लिस्टेड भी है एंड विद that वो ग्लोबल प्रेजेंस भी रखता है। विद that ये tickets, airline tickets, hotels, holidays, जैसा कि मैंने आपको बताया सारी सर्विसेज आपको इन्हीं के इधर रीड करने मिल जाएगी। अभी देखिए इन्होंने क्या बताया है, I T Q on the other hand is a strategic business unit of InterGlobe Enterprise. तो ये I T Q क्या है, इंटरग्लोब का ही एक सब्सिडरी आप कह सकते हो, ग्रुप का ही एक मेंबर कह सकते हो। वो एक कंपनी है connected to approximately two lakh agency terminals. तो जिनके साथ डील हुई है इंटरग्लोब के साथ नहीं हुई है, ये I T Q के साथ हुई है, जिसका एक फुल फॉर्म आप यहीं पर पढ़ सकते हो, इंटरग्लोब टेक्नोलॉजी कोटेंट। तो इन इस कंपनी के साथ इनका जो है वो डील हुआ है 75 करोड़ रुपीस का। तो मैंने आपको रुपीस में ट्रांसफ़र करके बता दिया है। तो वो रुपीस में ट्रांसफ़र करने का एक मात्र मकसद है कि जनरल लोगों को भी समझ में आए, क्योंकि वन टेन मिलियन डॉलर जनरल लोगों को नहीं समझ में आता है। तो देखिए आगे इन्होंने क्या बताया है कि ये जो I T Q है ना, इंटरग्लोब कोटेंट टेक्नोलॉजी कोटेंट, तो उनके पास दो लाख से एजेंसी टर्मिनल्स है। अब उससे क्या होगा ना, हमारे easymytrip को एक बेनिफिट मिलेगा और वहीं पर easymytrip के जो भी सर्विसेज है वो इंटर I T Q में इसका शॉर्ट फॉर्म यूज़ करूंगा, I T Q को उससे बेनिफिट मिलेगा। सो दोनों के लिए विन विन डील है। इन्होंने क्या बताया है, जो हॉस्पिटैलिटी टेक्नोलॉजी टूरिज्म है और उसकी इंडस्ट्री है, तो उन्होंने क्या बताया कि टूरिज्म सेक्टर जो रोडवे पे रिकवरी कर रहा है वो बहुत ही अच्छा कर रहा है। मतलब जो रोडवेज पे लोग अभी रोडवे, सोलो ड्राइव, ये सारी चीज़ों पे जाने लगे हैं ना, ये अभी नया ट्रेडिशन इवॉल्व हो रहा है। एंड उसी से रिलेटेड जो गाइडेंस चाहिए रहती है, जो भी ट्रैवल से रिलेटेड चीज़ें चाहिए रहती है, वो हमारा easymytrip हमें प्रोवाइड करता हुआ देखने मिलता है। थोड़ा सा आगे बढ़े तो ये लोग और कहते हैं the travel sector specially domestic travel seems to be on the rise, Indian travellers are looking for a quick vacation through road trips. अभी लोग दो साल से घर पे बैठकर थक गए हैं। लोग जो इंडियन मतलब पीपल है, डोमेस्टिक ट्रैवलर्स है, वो लोग एक लंबी एक रोड वेकेशन प्लान करने की सोच रहे हैं। And as per the statistics, वो आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा स्टेटिस्टिक्स, बहुत ज़्यादा लोग एक रिसर्च हुई एंड उसके अंदर ही हमें सबसे ज़्यादा जो वोट देखने मिले कि we are planning for a road trip, तो उसी से रिलेटेड हमें इस सेक्टर के अंदर तेज़ी देखने मिल सकती है। लेकिन ये जो है वो इफेक्ट लॉन्ग टर्म में होगा। अब ये न्यूज़ से तो खैर ये पाँच छः परसेंट बढ़ेगा, उससे हमें कुछ नहीं है। हमें क्या है कि देखिए ये जो इनके साथ सेल्स और डील्स हो रही है ना, वो डील से इनकी आगे की सेल्स में इंक्रीमेंट आएगा, रेवेन्यू में इंक्रीमेंट आएगा एंड रेवेन्यू में इंक्रीमेंट आने के बाद ये हमें इसका प्रॉफिट जनरेट होते हुए देखने मिलेगा। एंड जैसे ही प्रॉफिट जनरेट होता है, आपको पता ही है कि प्रॉफिट जनरेट होने के बाद किस तरह से हमारा क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीमेंट आता है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीमेंट आता है एंड द स्टॉक राइजेस, क्योंकि जो भी स्टॉक कंटिन्यूस बेसिस पे परफॉर्म कर रहा है वही स्टॉक की प्राइस ऊपर जाएगी। अगर कोई भी स्टॉक नेगेटिव रिटर्न्स दे रहा है जस्ट लाइक वोडाफोन आइडिया, तो उसके शेयर की प्राइस नीचे ही जाएगी, जैसा कि मैंने आपको बताया था। सो दोस्तों इसके आगे हम बात करते हैं कि A R, air B I, Airbnb India ने कहा कि ये अनुपम राव बजाज को, जो जनरल मैनेजर है साउथ ईस्ट एशिया के और हांगकांग और ताइवान के, कि यहाँ पर जो ट्रैवल सेक्टर है, इंडिया का डोमेस्टिक ट्रैवल सेक्टर है, वो बहुत ही तेज़ी से बढ़ने वाला है। And in the upcoming one और टू ईयर जो कोविड नाइन्टीन की फ्रस्ट्रेशन है वो यही रोड ट्रैवल्स के थ्रू निकलने वाली है। And being the tradition of house work जो हमें देखने मिला, टीसीएस ने अपने 25% एम्प्लॉय को, आपने देखा 25% एम्प्लॉय को इन्होंने सीधा वर्क फ्रॉम होम का जगह दे दिया, मतलब उन्हें ऑफिस आने की ज़रूरत नहीं, वर्क फ्रॉम होम करेंगे 25% एम्प्लॉयज़। मतलब उनके पास देखिए।
टाटा ग्रुप के अंदर सात लाख एम्प्लॉयज़ है और अगर टीसीएस का खाली एक लाख पकड़ लेना तो एक लाख में से ना पच्चीस हज़ार एम्प्लॉयज़ तो खाली घर बैठ के काम करेंगे। तो ऐसी टीसीएस ने चालू किया है, बल्लेबाज चालू हो गया है और अभी बाकी सारे जो ओपनिंग बैट्समैन के बाद जो प्लेयर्स आते हैं ना, वो सारे प्लेयर्स मार्केट में आएंगे, कुछ ना कुछ अपने एम्प्लॉयज़ को घर पर ही रखेंगे। तो जो उन, उनका एफिशिएंसी कॉस्ट है वो एफिशिएंसी बढ़ जाएगा एंड जो एक्सपेंस है वो कम हो जाएगा। तो उससे जो एम्प्लॉयज़ को टाइम मिलेगा and then they will go for these trips और वो ट्रिप पे जाके भी अपना काम कर सकते हैं। So this was my analysis based on the news and the technicals that presented on your. तो मैं आपको बताऊंगा बस एक चीज़ कि ये जो इंडस्ट्री है, ये जो सेक्टर है, ये ट्रैवल एजेंसीज का सेक्टर, उसके अंदर सबसे ऊपर का जो दर्जा है वो इसी को हासिल है, क्योंकि देखिए इसका जो मार्केट कैप है वो sixty five thousand, sixty five hundred crore का है और वहीं पर बाकी इसके पीयर्स उसके आसपास भी नहीं आते हैं, जिससे इसको एक स्ट्रेटेजिक एडवांटेज मिलता है एंड हमें इसकी सेल्स ग्रोथ के अंदर भी इंप्रूवमेंट दिखता है, विच टेल्स अस कि this stock deserves this position. And जिस तरह से इसका इंक्रीमेंट आ रहा है सेल्स में per year, year on year के इंक्रीमेंट के हिसाब से हम इस स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए कंसिडर कर सकते हैं। क्योंकि देखिए ये जो सेल्स प्रेशर में देखने मिला था ना, सारे, अ, जो भी, अ, चीज़ें हैं ये बहुत ज़्यादा प्रेशर में देखने मिला था, लेकिन अभी तीन साल से इसने अपने, अ, सेल्स को अच्छी तरह से ग्रो किया and now the sales will definitely improve. तो आप इस स्टॉक को ज़रूर की ज़रूर स्टडी कर सकते हैं एंड स्टडी करने के बाद अपने पोर्टफोलियो में इसके खाली पाँच शेयर्स ऐड कर सकते हैं, तब जाके हमें इसके अंदर आगे तेज़ी तो देखने ज़रूर मिलेगी। क्योंकि देखो आप रिजर्व्स तो 144 करोड़ के हैं एंड बोरिंग्स 0 करोड़ के है, और ऐसे सेक्टर में जहां पर ये एविएशन स्टिकरिंग होता है उसके अंदर अपने बोरिंग्स को जीरो रखना वो तो एक बहुत ही, अ, ज़्यादा एक हार्ड बात हो जाती है एंड एक यूनिक बात भी हो जाती है जिस जो हमें बताता है कि इनका मैनेजमेंट कैसा है। 75% प्लस जो होल्डिंग्स है प्रमोटर्स के पास है, तो इसको ईजिली मैनिपुलेट भी नहीं किया जा सकता है। हाँ ये बात है कि जो डी I S है उन्होंने अपनी होल्डिंग सेल कर दी है, बट डी I S के पास जो लिक्विड इक्विटी थी तो उन्होंने सेल करने का स-, ठीक समझा एंड जो एफ आई एस है उन्होंने भी थोड़ा सा इसके अंदर अपनी सेलिंग बना के रखी है। बट ओवरऑल देखा जाए तो पब्लिक के पास अभी भी सिर्फ अठारह परसेंट की ही इक्विटी है जो इस स्टॉक को ज़्यादा वॉलेटाइल मूव नहीं बनाती है। बट अगर थोड़ा सा प्रमोटर्स ने अपनी इक्विटी सेल की तब जाके इसके अंदर थोड़ी सी हमें एक ज़्यादा वॉलेटाइल मूव देखने मिल सकती है। बट एज फॉर now हमें इसके अंदर ऐसा कुछ स्ट्रेटेजिक मूव देखने नहीं मिलेगा। इसने जब से लिस्ट हुआ है, लिस्टिंग गेन्स के बाद से उसने दो सौ परसेंट के रिटर्न दिए हैं एंड आने वाले टाइम में भी इसी तरह से वो ऊपर जाने की पूरी पूरी प्रोबेबिलिटी है। अगर आप देखो तो स्टॉक जब ऊपर जाता है, ये ऊपर जाने से पहले एक रेंज में वो कंसोलिडेट भी करता है। ये रेंज में कंसोलिडेट किया, ये रेंज में किया एंड then ऊपर किया, फिर अभी ये रेंज में थोड़ा सा कंसोलिडेट कर रहा है और फिर ऊपर जाएगा। और ये ऊपर ऐसा वैसा नहीं जाता है, ये ऊपर जाता है तो सीधा स्टॉक डबल हो जाता है। यहाँ से भी डबल हुआ और यहाँ से तो आधा मतलब फिफ्टी परसेंट के रिटर्न्स आराम से अपने इन्वेस्टर्स को बना के दे दिए। और अगर यहाँ से अगर हमें पच्चीस परसेंट का भी रिटर्न मिल जाता है ना जब ये अपसाइड देगा। अब we don't know कि कब अपसाइड देगा, एक महीने बाद या फिर दो महीने बाद, बट इधर से 25% का अपसाइड भी एक स्विंग ट्रेड के लिए अच्छी चीज़ होती है। बट अगर हम देखें तो इसके अंदर ये खाली अपसाइड शॉर्ट टर्म के लिए मत जाना, क्योंकि ये जो न्यूज़ है इसका इफेक्ट ज़्यादा देर के लिए नहीं रहेगा, क्योंकि ये न्यूज़ तो जनरली आती जाती रहेगी, बट ये सारी चीज़ें लोगों को नहीं पता रहता है कि आने वाले टाइम में क्या इंपैक्ट डालेगी स्टॉक के लिए। एंड जो इम्पैक्ट की न्यूज़ आने वाले टाइम में क्रिएट करने वाली है वो इनक्रेडिबली बेसिस पे इनकी सेल्स बढ़ाएगी। एंड जैसे ही इन्फ्लुएंस मिलने के बाद जो 2 लाख इनके पास एजेंसीज है हमारे I T Q के पास, वो इनके पास एक्सेसिबल आ जाएगा, एक्सेस आ जाएगा, तो बहुत ही अच्छी आने वाले टाइम में हमें मूवमेंट एक्सपेक्ट करनी चाहिए। But until then we have to hold the stock. और आप क्या इस स्टॉक के अंदर बाय करना चाहोगे और आपकी क्या बाइंग प्राइस है और कितने स्टॉक बाय किया है आपने, वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अंटिल then जय हिंद, जय भारत। उससे पहले ज़रूर कहना चाहूँगा, अगर आप अभी तक वीडियो में बने हुए हो, I respect your, uh, uh, patience, and मैं यही कहना चाहूँगा कि सेंसेक्स 50,000 से 60,000 तक पहुँच गया है एंड 50,000 से 60,000 से 8 महीने के अंदर उसने अपने मूवमेंट को अचीव किया है। एंड ये 10,000 का जो पॉइंट्स का अचीवमेंट है, कौन से 5 ऐसे बड़े-बड़े स्टॉक्स है जिसने सेंसेक्स को एक डिराइव किया है ये 10,000 पॉइंट के अपवर्ड मूवमेंट में, वो मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया है। So do click on this video that is appearing on the screen, that will definitely help you in the near future. So, uh, this is Fingrow signing off.